हे गाइस, तो जैसा कि लास्ट पार्ट में हमने देखा था, ओरिजिन एम्पायर में आने के बाद Tang san जियानमू सिटी में आ जाता है। यहाँ पे आने के बाद ये ब्लू गोल्ड क्लैन से मिलता है और ये क्लैन Tang san को इनका यंग मास्टर समझ रहे हैं। Tang san लास्ट पार्ट में बिग ट्री को अपना केओस एनर्जी दे रहा था, जिससे ये इवॉल्व भी हो रहा था। अब आगे Tang san मी गोंजी के एम्परर बनने के बारे में सोच रहा है कि उस टाइम पे क्या करेगा, जबकि इसे पता है कि इसके लिए काफी सारे एम्परर का सपोर्ट चाहिए होगा। हालांकि ये जानता है कि अगर ये एम्परर बन जाएगा फिर ज्यादा प्रॉब्लम भी नहीं होगा। Tang san सोचता है ये ब्लू गोल्ड क्लैन है, इनका पूरा ही स्पिरिट क्लैन में इन्फ्लुएंस है, तो Tang san इनका भी फायदा उठा सकता है मी गोंची के एम्परर के ट्रायल के लिए। नॉर्मली तो वैसे एल्डर्स यहाँ पे ये एंसेस्टर ट्री को टच नहीं करने देते हैं किसी को भी, मगर जबकि ये देख रहे हैं कि Tang san के कारण से काफी बिग चेंजेस भी आ रहा है और वो भी गुड चेंजेस, फिर ये भी कुछ बोल नहीं रहे हैं। जो भी टियानमू सिटी में है ये एंसेस्टर ट्री से निकलने वाला लाइट को देखकर झुक जाते हैं इस ट्री के सामने में और इस ट्री को रिस्पेक्ट देते हैं। अभी भी काफी लाइट शाइन कर रहा है इस ट्री से। पहला दिन तो ये सीन कुछ इस तरह से ही चलता जाता है। पूरा ही सिटी अब इसके कारण से डिस्टर्ब हो चुका है, मगर सेकंड डे ये लाइट से काफी लाइफ एनर्जी निकलता है, जिसका इफेक्ट भी जियानमू सिटी के आसपास के विलेज और टाउन में भी जाता है। इसे ये भी डिस्टर्ब हो जाते हैं। और जब थर्ड डे आता है फिर एक बंदा आता है जियानमू सिटी के ऊपर फ्लाई करते हुए और ये जियानमू सिटी के ऊपर फ्लोट कर रहा है और इसके बॉडी पे गोल्डन आर्मर भी देखा जा सकता है। इसके ऑरा को फील कर कहा जा सकता है कि ये एक एम्परर लेवल का बंदा है। जब ये यहाँ पे आता है फिर ये भी काफी सरप्राइज होता है। ये पहले भी जियानमू सिटी आ चुका है, मगर इस टाइम पे जब ये आता है फिर ये देखता है कि पूरा ही सिटी प्लांट और ट्री से कवर हो चुके हैं, जिससे ऐसा लगता है कि ये सिटी ही फॉरेस्ट में डूब गया हो। ये बंदा अपने डिफेंस के लिए काफी फेमस है और साथ ही ये पावरफुल भी है। ये किंग कॉन्ग स्पिरिट क्लैन से है और इसे किंग कॉन्ग एम्परर भी कहा जाता है। ये किंग कॉन्ग सिटी को कंट्रोल करता है, जिसे कॉन्गो सिटी भी कहा जाता है। और इसके सिटी को काफी रिसोर्सेज भी मिलते आ रहे हैं जियानमू सिटी से अब तक है। ये भी जानता है कि ब्लू गोल्ड क्लैन ये अटैक स्किल में सही नहीं है, फिर ये खुद को प्रोटेक्ट नहीं कर पाते हैं। इन सिटी के अंदर में ही ये रहते हैं। मॉन्स्टर क्लैन से भी काफी लोग अब तक इन पर अटैक कर चुके हैं, जबकि इनके पास में लाइफ एनर्जी काफी ज्यादा होता है फिर, और लाइफ एनर्जी हर किसी को चाहिए होता है अपने कल्टीवेशन के लिए। एक समय में किंग कॉन्ग एम्परर ने दूसरे को सजेस्ट किया था कि ब्लू गोल्ड क्लैन ये फाइटिंग में अच्छे नहीं है, इन्हें भगा देना चाहिए और इनके एंसेस्टर ट्री को हथियार देना चाहिए और सभी दूसरे रेसेस के लिए इसे ओपन कर देना चाहिए। तो जब ये सुना कि एंसेस्टर ट्री चेंजेस से गुजर रहा है, फिर ये खुद ही देखने यहाँ पे आ गया, जबकि इसे पता था कि यहाँ पे ब्लू गोल्ड क्लैन में कोई भी एम्परर नहीं है और ना ही ये फाइटिंग में अच्छे भी हैं। तो फिर तो ये सोचा कि इसका कौन क्या ही बिगाड़ लेगा, और ये सोचा कि अगर ये यहाँ पे आता है फिर इसे बेनिफिट भी मिल सकता है। हालांकि जब ये यहाँ पे आया है और जब ये फील करता है फिर ये भी काफी सरप्राइज होता है कि क्योंकि ये फील कर सकता है कि सिटी से काफी ज्यादा लाइफ एनर्जी फील हो रहा है और ये थोड़ा बहुत लाइफ एनर्जी नहीं है, बल्कि ऐसा लग रहा है जैसे कि एंसेस्टर ट्री का लाइफ एनर्जी ना हो बल्कि कोई पावरफुल बीइंग का जन्म हो रहा हो। और इस ट्री से जो भी लाइफ एनर्जी रिलीज हो रहा है ये सभी जगह पे फैल रहा है। ये जानता है कि एंसेस्टर ट्री ऐसे टाइम में तीन एम्परर में से एक हुआ करते थे और ये काफी पावरफुल भी हुआ करते थे। इनका पास लाइफ एनर्जी भी काफी ज्यादा हुआ करता है। ये अब सोचता है इसे पास से जाकर देखना चाहिए और सिटी के पास में जाने लगता है लाइफ एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के लिए। मगर जैसा ही ये पास में आता है तुरंत ही इसे आवाज आता है, तुम्हारा ये हिम्मत है। और इस आवाज को सुनकर इसे भी काफी डर लग जाता है। इसे काफी प्रेशर भी फील होता है और ये तुरंत ही ऊपर स्काई में फ्लाई करते हुए भागने लगता है। इसे ऐसा लगता है जैसे कि पूरा ही प्लेन इसका एनिमी बन गया हो और इसे सप्रेस करने का ट्राई कर रहा है। इस टाइम पे इधर एल्डर ये ग्राउंड पे झुककर एंसेस्टर ट्री को रिस्पेक्ट दे रहे होते हैं। अभी थोड़ी देर पहले ये फील भी किए थे कि थोड़ी देर पहले एक एम्परर यहाँ पे आया था, मगर ये डर कर भाग गया। ये सोचते हैं शायद इस बार एंसेस्टर ट्री सच में इवॉल्व हो रहे हैं और ये जाग भी चुके हैं। ये जानते हैं एक एम्परर को इस तरह से डरा कर भगाना तो आम बात नहीं है। ये काम क्रिस्टल डीमन एम्परर भी अपने समय में नहीं कर पाते। इस टाइम पर Tang san को अब एंसेस्टर ट्री से इनहेरिटेंस को लेने का जरूरत भी नहीं है। दूसरे सभी एल्डर Tang san को रिकॉग्नाइज कर चुके हैं और ये बात Tang san भी समझ चुका है। ये कहता है एल्डर मैं अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी बेस्ट करने का ट्राई करूंगा। ग्रेट एल्डर कहते हैं चीफ मैंने इससे पहले काफी टाइम आपको और मियाओशन को ऑफेंड किया था, मुझे प्लीज पनिश करें। Tang san कहता है पनिशमेंट इसका कोई जरूरत नहीं है, सभी एल्डर क्लैन के बेनिफिट के लिए ही सोच रहे थे, फिर इसके लिए पनिशमेंट कोई कैसे दे सकता है। ये सुनकर ग्रेट एल्डर कहते हैं चीफ मैंने पहले आपको रोका, हम पहले एंसेस्टर ट्री के लाइफ एनर्जी को यूज करते थे खुद के बेनिफिट के लिए, हम इसे ब्लैक मार्केट में लाइफ एनर्जी को सेल भी करते थे, हम कभी भी इनर सिटी के बाहर जाने का हिम्मत कभी भी नहीं करते, हमें हमेशा ही डर रहता था कि हम पे अटैक हो सकता है। अभी कुछ सालों से एंसेस्टर ट्री के हालत को देखकर हम काफी डर रहे थे कि कहीं एंसेस्टर ट्री डिस्ट्रॉय ना हो जाए, नहीं तो फिर हमारा फैमिली भी इनके साथ में डिस्ट्रॉय हो जाएगा, जबकि हम खुद को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो फिर Tang san कहता है डोंट वरी एल्डर, जबकि हमारे एंसेस्टर ट्री जाग चुके हैं, अब हमें कोई भी किल नहीं कर सकता है। मैं उन लोगों को भी ढूंढूंगा जो हमारे क्लैन को डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं और हमारे क्लैन के मेंबर्स को बंदी बना लिए हैं। ये कहने के बाद एंसेस्टर ट्री से भी ब्लू लाइट शाइन करता है। ये देखकर दूसरे एल्डर भी काफी एक्साइटेड हो जाते हैं। इस टाइम पर Tang san भी सरप्राइज है कि एंसेस्टर ट्री इतना ज्यादा इवॉल्व हो सकता है, इसने भी ऐसा नहीं सोचा था। लेकिन जबकि ऐसा हो चुका है फिर पूरे ही प्लेन में लाइफ एनर्जी भी काफी फैल गया है और इससे लक एनर्जी भी इंक्रीज करेगा। लेकिन इससे ज्यादा फायदा तो टियानु एम्परर को ही होने वाला है। हालांकि Tang san इस पे ज्यादा कुछ खास कर भी नहीं सकता है। इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि एंसेस्टर ट्री अब पहले से काफी पावरफुल भी हो चुका है, जिससे Tang san को भी बेनिफिट होगा। Tang san वैसे ये इनहेरिटेंस को एक्सेप्ट करने का तो नहीं सोच रहा। इसका दो रीजन है। पहला रीजन ये है कि जबकि एंसेस्टर ट्री इवॉल्व हो चुका है, इसके पास में प्लेन का लाइफ एनर्जी काफी ज्यादा है। अगर Tang san इनहेरिटेंस को गेन करता है फिर इसका मतलब होगा कि डायरेक्टली इस प्लेन की लाइफ एनर्जी को एब्जॉर्ब करना, जो कि प्लेन मास्टर कभी भी नहीं चाहेगा। और Tang san तो प्लेन मास्टर के साथ में एक एग्रीमेंट भी किया है कि ये एम्परर बनने के लिए इस प्लेन के एनर्जी का इस्तेमाल नहीं करेगा, तो फिर ये कर भी नहीं सकता है। और दूसरा कारण यह है कि जबकि एंसेस्टर ट्री इवॉल्व हो चुका है फिर इनके पास में इनका डिवाइन सेंसेस भी लौट कर आ जाएगा और ये फील कर लेंगे Tang san इनका डिसेंडेंट नहीं है। तो अभी Tang san सिर्फ एंसेस्टर ट्री का ट्रस्ट ही जीत सकता है, इससे Tang san प्लेन मास्टर के ट्रस्ट को भी जीत सकेगा। Tang san अब सभी एल्डर्स को कहता है अब मैं कुछ दिनों तक कल्टीवेशन करने वाला हूँ और मैं अभी एंसेस्टर ट्री के इनहेरिटेंस को एक्सेप्ट नहीं करूंगा। जब मैं फ्यूचर में एक एम्परर लेवल पर चला जाऊंगा फिर उस टाइम पे मैं ये करूंगा, अभी नहीं करूंगा। ये सुनकर सभी एल्डर्स भी काफी सरप्राइज हो जाते हैं। ग्रेट एल्डर कहते हैं चीफ अभी क्यों नहीं करेंगे आप?
अगर आप अभी करते हो फिर आपके पास चांस भी होगा एक एम्पायर लेवल पे जाने का, आप एम्पायर लेवल पे भी जा सकते हो। इस पर Tang san कहता है अभी अभी एंसेस्टर ट्री जागे हैं और मैं खुद के बेनिफिट के लिए इनके लाइफ एनर्जी को एम्पायर लेवल पर जाने के लिए एब्जॉर्ब तो नहीं कर सकता, इससे एंसेस्टर ट्री भी डैमेज हो सकता है। अभी एंसेस्टर ट्री अपने डिवाइन सेंसेस को रिकवर कर रहा है और इसमें काफी टाइम भी लगेगा, तो फिर इसे होने देते हैं। और अगर एंसेस्टर ट्री स्ट्रॉन्ग रहेगा हमेशा, फिर ये हमारे क्लैन को हमेशा ही प्रोटेक्ट कर सकते हैं। और वैसे भी मुझे एंसेस्टर ट्री से काफी बेनिफिट भी मिला है, तो इसमें काफी टाइम भी मुझे लगेगा इन सभी बेनिफिट को एब्जॉर्ब करने में। इस टाइम पीरियड में मैं दूसरे सिटी में भी जाकर हमारे क्लैन के सभी मेंबर्स को वापस लाऊंगा जिन लोगों को भी बंदी बना लिया गया है, और मैं एंसेस्टर ट्री का वेल को फैला दूंगा। ये सुनकर दूसरे भी काफी सरप्राइज हो जाते हैं, मगर सभी एल्डर Tang san के बातों को रिस्पेक्ट भी करते हैं कि ये खुद का नाम सोचकर बल्कि हमारे क्लैन का और साथ ही एंसेस्टर ट्री के बारे में भी सोच रहा है। Tang san अब इस एंसेस्टर ट्री के नीचे में बैठकर कल्टीवेट करता है और एल्डर्स भी Tang san को प्रोटेक्ट करने लगते हैं। कुछ एल्डर्स यहाँ पे रुकते हैं Tang san को प्रोटेक्ट करने के लिए। जब ये जाते हैं फिर दूसरे एल्डर यहाँ पे आते हैं Tang san को प्रोटेक्ट करने के लिए, जबकि Tang san डीप मेडिटेशन में चला जा चुका है। तो फिर इधर किंग कॉन्ग एम्परर के साथ में क्या हुआ था सभी जगह पे ये न्यूज फैल चुका है और साथ ही एंसेस्टर ट्री के बारे में भी न्यूज फैल जाता है। सभी जानते हैं कि ये लाइफ एनर्जी का सोर्स है। इधर Tang san का कल्टीवेशन अब सात दिन तक चलता चला जाता है और इस दौरान ये एंसेस्टर ट्री से अपना कनेक्शन भी कनेक्ट कर पाया है। ऐसा लगता है कि अभी एंसेस्टर ट्री जाग तो चुका है मगर अभी भी इनका इंटेलिजेंस गेन नहीं हुआ है। इस दौरान Tang san का बॉडी भी काफी रिकवर कर चुका है और साथ ही इसका ब्लड लाइन भी इंप्रूव कर चुका है। इसका सभी ब्लड लाइन इलेवन टीयर पे आ चुके हैं। इसका सुपर ब्लड लाइन को काफी बेनिफिट हुआ है। ये पहले से ही इलेवन टीयर पे है और अब ये पहले से और भी सॉलिड और पावरफुल हो चुके हैं लाइफ एनर्जी के कारण से। ऐसा लगता है कि पूरा ही जियानमू सिटी रीबॉर्न हो चुका है। Day by day ancestor tree का भी पावर धीरे धीरे इंक्रीज करता जाता है। जब Tang san उठता है अपने कल्टीवेशन से फिर इसके पास में ग्रेट एल्डर आते हैं और Tang san से रिस्पेक्टफुली बात करते हैं और इन दोनों में जो भी हुआ है इसे रिपोर्ट करते हैं। ये भी जानते हैं कि Tang san के आने के कारण से ही काफी बेनिफिट भी ब्लू गोल्ड क्लैन को आया है। सबसे ज्यादा बेनिफिट एंसेस्टर ट्री को आया है। अब सभी एल्डर्स और क्लैन के सभी लोग पहले से काफी अच्छे से कल्टीवेट भी कर पा रहे हैं। एल्डर्स कहते हैं कोई एंसेस्टर कोर्ट से वेट कर रहा है, यहाँ पे एंसेस्टर कोर्ट से एक मैसेंजर आया है आपसे मिलने के लिए। ये स्काई फॉक्स क्लैन का मैसेंजर है। Tang san इस मैसेंजर के पास में आ जाता है इसे मिलने के लिए। मैसेंजर का नाम है लिंग तियान है और ये Tang san को देखकर इसे रिस्पेक्टफुली ग्रीट करता है। Tang san को पता है कि ये बंदा यहाँ पर लक एनर्जी को फील करने आया है कि यहाँ पर लक एनर्जी ज्यादा है या नहीं, जबकि एंसेस्टर ट्री का रिकवरी सही चल रहा है। फिर लाइफ एनर्जी भी यहाँ पे काफी ज्यादा है और लाइफ एनर्जी से भी लक एनर्जी भी प्रोड्यूस होता है। लेकिन इसे नहीं पता कि Tang san के पास भी स्काई फॉक्स क्लैन का स्किल भी है और ये बंदा अभी तो टेन टीयर पे ही है और Tang san का स्काई फॉक्स स्किल ये इलेवन टीयर पे आ चुका है। लिंग तियान कहता है मैं हमारे क्लैन टियानहू क्लैन की तरफ से आपके एंसेस्टर ट्री के सक्सेसफुली रिवाइव होने के लिए कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ। इस पर Tang san कहता है thanks, मगर मैं भी एक फेवर चाहता हूँ एंसेस्टर कोर्ट से। Tang san कहता है हमारे क्लैन के अगेंस्ट हमेशा से ही दूसरे रेस से अटैक करते आए हैं और जबकि हमारे क्लैन में एंसेस्टर ट्री रिकवर हो चुके हैं, हम अपने क्लैन के मेंबर्स को वापस लाना चाहते हैं। मैं चाहता हूँ कि जिस भी क्लैन के पास जिस भी सिटी में हमारे क्लैन के लोग हैं जिन्हें स्लेव बनाया गया है, जिन्हें बंदी बनाया गया है, उन्हें रिलीज किया जाए और हमारे क्लैन में सेफली सेंड कर दिया जाए। लिंग टियान भी ये जानता है कि ब्लू गोल्ड क्लैन के पास कोई भी अटैक स्किल और डिफेंस स्किल नहीं है, इनके पास ज्यादा लाइफ एनर्जी ही होता है और ये दूसरे देश के लिए काफी बेनिफिशियल भी है। Tang san कहता है अगर तुम ये कर देते हो फिर मैं पहले जो भी हुआ ये भूल जाऊंगा, लेकिन अगर नहीं फिर मैं हर सिटी में जाकर अपने क्लैन के लोगों को सेव करूंगा। ये सुनकर इधर जो एल्डर यहाँ पे थे ये भी काफी सरप्राइज होते हैं। ये कुछ कहने वाले थे मगर ये देखते हैं कि Tang san के पीछे एंसेस्टर ट्री से लाइट भी इमिट हो रहा है और ऐसा लगता है कि Tang san और एंसेस्टर ट्री दोनों ही एक दूसरे के साथ में कनेक्ट हो चुके हैं। और अब ये फॉक्स बंदा कहता है जो कि लिंग टियान है, ठीक है मैं आपका मैसेज को एंसेस्टर कोर्ट में दे दूंगा, अभी आपके लिए मैं एक गिफ्ट लेकर आया हूँ एंसेस्टर कोर्ट की ओर से। Tang san देखता है कि ये अपने साथ में लोटस सीड को लेकर आया है। ये लोटस सीड है, ये लक सीड है जो कि हेल गार्डन के सेंटर में पाया जाता है। Tang san समझ जाता है कि ये चाहता है कि ये लोटस सीड को Tang san ले ले, जिसके कारण से लोटस सीड यहाँ पे एंसेस्टर ट्री के लाइफ एनर्जी में काफी स्ट्रॉन्ग बनेगा। हालांकि इससे एंसेस्टर ट्री को भी काफी बेनिफिट होगा। अभी फॉक्स कहता है माय लॉर्ड, आप इस सिटी के लॉर्ड हो, फिर आपको एंसेस्टर कोर्ट आना होगा और आपको अपना ट्रायल भी पूरा करना होगा, तब जाकर आप सक्सेसफुली city lord भी बन सकोगे। मी गोंजी को भी ट्रायल पार करना पड़ा था और अब Tang san को भी ये करना होगा, मगर दोनों में डिफरेंस ये है कि इस बार ये फॉक्स बंदा काफी पोलाइटली Tang san से बात कर रहा है और वैसे भी एंसेस्टर गॉड भी चाहेंगे कि Tang san एम्परर बन सके, तभी जाकर ज्यादा से ज्यादा लाइफ एनर्जी भी कंडेंस हो सकेगा और अगर ऐसा हो जाता है फिर कुछ और एक्स्ट्रा एम्परर भी जन्म ले सकते हैं। वैसे अभी टोटल इस वर्ल्ड में 70 एम्परर इस प्लेन में रह सकते हैं, यानी कि बन सकते हैं, लेकिन अगर लाइफ एनर्जी ज्यादा से ज्यादा कंडेंस हो जाए फिर इससे 18 या 19 से एम्परर भी बन सकेंगे। Tang san इसे थैंक्स कहता है। ये देखकर लिंग टियान भी ज्यादा कुछ खास नहीं कहता और कहता है मैं अब चलता हूँ यहाँ से, मेरा काम यहाँ पे हो चुका है और जाकर मैं आपके लॉस्ट क्लैन के मेंबर को सर्च करता हूँ। इसके जाने के बाद Tang san अपने एल्डर से डिस्कस करता है। इस पर ग्रेट एल्डर कहते हैं हमारे क्लैन को दूसरे लोग को सेव करना ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपको ये नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें दूसरे सिटी में फाइट भी हो सकता है और वहाँ पे एम्पर भी हो सकते हैं और हम फाइटिंग में अच्छे नहीं होते हैं। ये सुनकर Tang san अपने हाथों को आगे करता है और गोल्डन लाइट शूट होता है और ये लाइट एल्डर के पास में आ जाता है। इससे फील का एल्डर भी समझ जाते हैं कि Tang san का क्या मतलब है। ये लाइट एंसेस्टर ट्री का है और Tang san अब एंसेस्टर ट्री के पावर को भी जब चाहे तब इस्तेमाल कर सकता है। ये लाइट एंसेस्टर ट्री का है। इसे देखकर एल्डर भी Tang san को रिस्पेक्टफुली सल्यूट करते हैं। ग्रेट एल्डर सभी को कॉल करते हैं। सभी एल्डर को यहाँ पर लेकर आया जाता है। Tang san इन सभी एल्डर में एक तरह का सिंबल को क्रिएट कर देता है। इससे अब ये सभी एल्डर से एंसेस्टर ट्री के पावर को यूज कर सकते हैं। Tang san कहता है तुम सभी ने इसे फील कर लिया ही होगा, ये एंसेस्टर ट्री की तरफ से एक गिफ्ट है, अब हमें चिंता करने का जरूरत नहीं है और हमें दूसरे रेस से डरने का भी जरूरत नहीं है। इन सभी के बॉडी से गोल्डन लाइट भी रिलीज होता है और ऐसा लगता है कि एक मिनी सन ही बनकर रेडी हो चुका है। Tang san सभी को कहता है मैंने अब ये एंसेस्टर कोर्ट के मैसेंजर को कहा है कि एक मंथ हम वेट करके देखेंगे, अगर इस टाइम पीरियड में एंसेस्टर कोर्ट है एक्शन नहीं लेगा फिर मैं खुद ही एक्शन लूंगा और हमारे क्लैन मेंबर को लेकर वापस आऊंगा। Tang san इन सभी एल्डर को ऑर्डर देता है एंसेस्टर ट्री के पास में कल्टीवेट करने का। मियाओ सेन भी हमेशा ही Tang san के साथ में होती है और ये कभी भी नहीं सोच रही थी कि Tang san के आने के कारण से क्लैन में सब कुछ चेंज हो जाएगा।
Tang san अब एक रूम में आ जाता है। मियासन अभी इसके साथ में नहीं है। Tang san यहाँ पे इस रूम में आने के बाद है ये बैठ कर मेडिटेट करने लगता है और इसका बॉडी से लाइट भी शाइन करता है। इसका स्पेस टाइम टावर भी निकल कर सामने आता है। Tang san जब से होली क्लैन से निकला था ये भी नहीं सोच रहा था कि ये यहाँ पे आ जाएगा और इस तरह का सीन भी क्रिएट हो जाएगा। इससे Tang san तो सरप्राइज है ही, मगर साथ ही पूरा ही फेरी कॉन्टिनेंट भी इस तरह के सीन से सरप्राइज है। एंसेस्टर ट्री अब पूरी तरह से इस प्लेन के लाइफ एनर्जी से कनेक्ट हो चुके हैं। अगर कोई इसे डिस्ट्रॉय करने का ट्राई भी करेगा फिर उसे पूरे ही प्लेन के गुस्से का सामना करना पड़ेगा, जो कि कोई भी नहीं कर सकता है। और इसी के साथ ये पार्ट यहीं पे खत्म होता है। तो दोस्तों इसके आगे का पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इस पार्ट के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ऐसे और भी एनीमे एक्सप्लेन के लिए। Thank you.